इस शख्स ने इंग्लैंड में अपनी लाखों की नौकरी छोड़ दी और भारत देश में वापस आकर खेती करने लगा और अब वो करोड़ों रुपए कमा रहा है। जी हाँ गाइस, एक कहानी है राजस्थान के navdeep golecha की, जिन्हें साल 2011 में अपनी ग्रेजुएशन के बाद इंग्लैंड में एक अच्छी नौकरी मिल गई थी, लेकिन महज दो साल के बाद ही वो इस नौकरी को छोड़कर अपने देश लौट आए, जहां पहले तो उन्होंने एक रिजोर्ट खोलने की सोची, लेकिन फिर उनके मन में आया कि क्यों ना पहले खेती में हाथ आजमाए जाएं। हालांकि उन्होंने खेती शुरू करने से पहले फसलों पर बहुत रिसर्च की, जिससे उन्हें पता लगा कि अनार, पपीता, सीताफल और नींबू जैसी फसलें ज्यादा प्रॉफिटेबल हैं और अगर वो इनमें नई तकनीक का इस्तेमाल भी कर लें तो वो उन्हें और भी ज्यादा प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। फिर क्या था, उन्होंने अपनी 40 एकड़ जमीन में इन फसलों को लगा दिया, जिसमें कुल मिलाकर 25 लाख रुपए की लागत लगी। लेकिन जब एक साल बाद उन्होंने इस पूरी फसल को बेचा तो उन्हें पूरे एक करोड़ का मुनाफा हुआ। गाइस, नवदीप ने इंग्लैंड में मिली शिक्षा को देश में ही रहकर अपनी खेती में इस्तेमाल किया और कई लोगों को इस खेती के जरिए रोजगार भी दिया। इसलिए कमेंट सेक्शन में उनके लिए एक हार्ट तो बनता है। गाइस, इंडिया में बढ़ती पॉपुलेशन के साथ साथ बेरोजगारी की समस्या भी बढ़ रही है, चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर हो या फिर प्राइवेट सेक्टर। लोगों को जॉब के लिए दर दर भटकना पड़ रहा है। अगर किसी की जॉब बाय द वे लग भी जाती है तो स्किल ना होने की वजह से वो वहां पे सस्टेन नहीं कर पाता और नौकरी से निकाल दिया जाता है। पर कब तक हम लोग जॉब पे निर्भर रहेंगे? इसलिए कृता ऐप स्किल प्रोग्राम के तहत लेकर आया है खुद की एजेंसी खोलकर लाखों कमाने का मौका। और मजे की बात यह है कि इसमें आपको कोई भारी स्किल की जरूरत नहीं है, इसलिए प्रोग्राम का नाम भी यही है, नो स्किल एजेंसी प्रोग्राम, जिसमें आगे बढ़ने के लिए आपको तीन मेजर सीक्रेट्स बताए जाएंगे और साथ ही साथ कृता ऐप की तरफ से आपको पार्टनर भी प्रोवाइड किया जाएगा, जिससे आपका काम और भी ज्यादा आसान हो जाएगा और साथ ही साथ आपके साथ ज्यादा से ज्यादा लोग काम कर पाएंगे और रोजगार ले पाएंगे। तो आइए आज इस प्रोग्राम से जुड़ते हैं। फटाफट से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करिए और इस प्रोग्राम के लिए आज ही एनरोल करिए। जिंदगी में अमीर बनने और सफलता हासिल करने की कोई उम्र नहीं होती और इस बात को सच करके दिखाया है पंद्रह साल के इस छोटे से बच्चे ने। जी हाँ गाइस, हम बात कर रहे हैं इस बच्चे की जिसका नाम है tilak mehta, जिसने अपने पिता के लिए कुरियर की सर्विस शुरू की। अपने बेटे के इस बिजनेस के आइडिया को जानकर पिता ने भी उसकी मदद की और साथ मिलकर कंपनी का नाम पेपर एंड पार्सल रखा। शुरुआत में तिलक की कंपनी ने छोटे स्टेशनरी और बुटीक शॉप वाले ऑर्डर्स लिए और मुंबई के डिब्बे वालों की मदद से सामान को डिलीवर करना शुरू किया। इसी तरह से छोटे-छोटे काम करके उनका कारोबार बढ़ते चला गया और आज उन्होंने 100 करोड़ की डिलीवरी कंपनी खड़ी कर दी है, जिसमें उन्होंने 200 से ज्यादा लोगों को रोजगार दिया है। गाइस, इसे कहते हैं मेहनत का करिश्मा। आपको tilak mehta की स्टोरी जानकर कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा और ऐसे अमेजिंग इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलता है अगली वीडियो में।